अगर आप इस वीडियो को लो क्वालिटी में देख रहे हो तो आप इस वीडियो की क्वालिटी बढ़ा के एडवांस कर लीजिए ताकि आपको सारे लेवल्स यहाँ पर मिल जाए। और आज मैंने आपके लिए सारे लेवल्स यहाँ पर प्लॉट करके रखे हैं, मैं आपको बताने वाला हूँ। उससे पहले मेरा नाम शुभ्रांत है, ये एक टेक्निकल चैनल है। पहली बार आए हैं तो भाई चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए ताकि ऐसी लेटेस्ट वीडियो आपके लिए रोज़ आए तो आपको bitcoin की अपडेट रोज़ मिल जाए। मेरा टेलीग्राम का लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पर जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। अब आपको चार्ट पे कुछ दिख रहा होगा, ये bitcoin का चार्ट है। यहाँ पर आपको कुछ ऑरेंज लाइन या आप कह सकते हो रेड लाइन आपको दिख रही है, बीच में आपको वाइट लाइन दिख रही है, उसके बाद आपको ग्रीन लाइन दिख रही है। पहले मैं आपको क्लियर कर दूं, अगर आप स्क्रीनशॉट ले रहे हो तो ऊपर वाली जितनी भी लाइन है जो प्राइस से सारी ऊपर है वो रेजिस्टेंस के तौर पे काम करेंगी। जो आपकी वाइट लाइन है वो अभी सपोर्ट के तौर पे काम कर रही है। और इन एनी केस अगर सपोर्ट टूट जाता है, ये वाइट वाली लाइन को प्राइस तोड़ देता है, तो ये जो आपको ग्रीन वाली लाइन दिखेंगी ये वाली अगले सपोर्ट के तौर पे यहाँ पर काम करेंगी। चलिए अब बात कर लेते हैं मैं कैसे टेक्निकली यहाँ पर bitcoin को देख रहा हूँ। bitcoin का प्राइस अभी 42,300 पर यहाँ पर ट्रेड कर रहा है। bitcoin एक Symmetical triangle बना रहा है, जिसका मैंने आपको कल बता दिया था कि भाई bitcoin हो सकता है कि तोड़ दे Symmetical triangle, नीचे की साइड तोड़ दिया है उसने। अब यहाँ पर क्या कर रहा है bitcoin, देखो अभी bitcoin इस Symmetical triangle को फॉलो कर सकता है। कब तक? ये एक बियरिश पैटर्न है, कब तक फॉलो कर सकता है? अगर bitcoin का प्राइस अगर 43, जो हमारा पहला वाला रेजिस्टेंस है 43, पहली जो आपको रेड लाइन दिख रही है वो 43 का लेवल है। अगर प्राइस इसके ऊपर नहीं आता, ठीक है, और यहाँ तक भी जाता है, फिर यहाँ पर एक बड़ी सी रेड कैंडल मिल जाती है, या चार घंटे में भी हमें कंफर्मेशन मिल जाती है यहाँ पर रेड कैंडल की, तो हम जहाँ पर है वहाँ से भी, वहाँ से भी हम नीचे आ सकते हैं टूवर्ड्स 40,000 अगेन, ठीक है। अगर हम 43 का लेवल तोड़ देते हैं, मान लीजिए जो आपको पहली वाली लाइन है वो हम तोड़ देते हैं, तो हमारा रेजिस्टेंस जो पड़ेगा वो 44 का और 45 का लेवल वहाँ पर पड़ने वाला है। तो यानी कि आप समझ सकते हैं कि भाई हमारा रेजिस्टेंस 43 से स्टार्टिंग है, 43 तोड़ देता है 44 और फिर 45, 45 के अगर क्लियर कर देता है और सपोर्ट बना लेता है ऊपर वन डे में, तो आप समझ सकते हैं फिर हमारा जो एक फॉलिंग वेज है जो मैं आपको बहुत दिन से दिखा रहा था, एक बुलिश फ्लैग, वो हमारा यहाँ पर प्ले आउट हो सकता है। लेकिन जब तक प्राइस आपका 43 से नीचे है, 44 से नीचे है, 45 से नीचे है, तब तक मार्केट में थोड़ी बियरिशनेस यहाँ पर है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर सपोर्ट की। Symmetical triangle के हिसाब से मैं आपको बताऊं, अगर प्राइस 43 से ही नीचे लौट जाता है या जहाँ पर है जहाँ वहाँ से नीचे लौट जाता है, तो इसका जो टारगेट है वो आपका लगभग 37 के करीब तक आ रहा है, ठीक है, Symmetical triangle का। अब इसको फेल करना है तो प्राइस को कहाँ पर आना पड़ेगा ये आपको पता चल चुकी है। अब प्राइस अगर नीचे आता है, इसको अगर फॉलो करता है प्राइस, तो कैसे कर सकता है मैं आपको बताऊं।
देखिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट होगा ये जो वाइट लाइन आप देख पा रहे हो ना, ये बहुत ही अच्छा सपोर्ट है, इसके बारे में हम पहले से बात कर रहे हैं। ये वाइट लाइन वही सपोर्ट है जिसको आप पहचान गए होंगे। अब ये 40,600 से लेके 39,700 का सपोर्ट है। जब तक प्राइस इसको होल्ड कर रहा है तब तक बहुत अच्छी बात है, नहीं होल्ड कर पाता तो प्राइस फिर आपको 38 और 36 तक भी दिख सकता है। बाकी एक और पैटर्न के बारे में आपको बात बता दूँ, ये जो आप देख पा रहे हो यहाँ पर अब एक डिसेंडिंग ट्रायंगल बन चुका है। डिसेंडिंग ट्रायंगल के हिसाब से हम देखें, प्राइस अगर आपका 30, अगर प्राइस आपका 43 के लेवल को नहीं तोड़ पाता और दोबारा से यहाँ पे टकराता है तो दोबारा से अगर नीचे आता है तो इस वाले लेवल को जो आपका 40 का लेवल है इसको तोड़ सकता है। और यहाँ पर एक बेरिश पैटर्न ये होता है, आपको इसके बारे में नहीं पता तो मैं आपको बता दूंगा बाद में, ठीक है। हालांकि आप मेरी वीडियो देखते हो तो डेफिनेटली आपको मैंने ऑलरेडी इसके बारे में बता दिया है। बुलिश होना है तो पहले 43 के ऊपर आके सपोर्ट बना ले, हमारे जो सिमेट्रिकल ट्रायंगल है वो यहाँ पर फेल हो जाएगा, फिर 44 का रेजिस्टेंस पड़ेगा और 45 का। 45 क्लियर करने के बाद हम एक फॉलिंग वेज जो हमारा बुलिश पैटर्न है उसको हम वहाँ पर ब्रेकआउट कर सकते हैं। जहाँ पर प्राइस है या 43 पर टच करके दोबारा से प्राइस नीचे आता है तो फिर पॉसिबिलिटी बनती है कि हम 40 के जो लेवल है उसको यहाँ पर तोड़ दें। 40 के लेवल को तोड़ने के बाद हमारा सपोर्ट क्या बैठेगा, 38 और 36। अब आप इसको प्ले आउट कैसे कर सकते हो, देखो प्राइस अगर 43 के ऊपर आके सपोर्ट बना लेता है 4 घंटे में, तो आप वहाँ से अगर चाहो तो एक लॉन्ग बना सकते हो टूवर्ड्स 44। 44 पर आप एग्जिट कर लेना। 44 को क्लियर करने के बाद वहाँ पर सपोर्ट बना लेता है, you can go with a long 45 की तरफ, ठीक है। ये लेवल्स काफ़ी ख़तरनाक है तो लेवरेज कम ही रखिएगा। अगर प्राइस आपका 40,600 या आप मान लीजिए 39,800 का लेवल तोड़ देता है तो आप यहाँ पर एक शॉर्ट ट्रेड कर सकते हो 38 तक, ठीक है। 38 तक, 38 के बाद आप देखना कि यहाँ पर bitcoin कैसे परफॉर्म करता है दोबारा से। तो ये कुछ हैं पॉसिबिलिटीज़ जो आप यहाँ पर देख सकते हो। अगर आपको 43 पर प्राइस दिखे और वहाँ पर फिर एक रेड कैंडल मिले तो आप वहाँ से भी एक शॉर्ट खोल सकते हो। तो ये सब कुछ आपको bitcoin के बारे में मैंने आपको बता दिया है। बताइएगा आपको वीडियो कैसे लगी, अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। वीडियो को आप शेयर कर सकते हो, बाकी सारी अपडेट आपको मिली जाएगी चैनल पर, तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।